And welcome to outstandingeduction. तो आज की इस वीडियो क्लास में हम डिग्री पार्ट टू एग्जामिनेशन जो आपका Non Hindi का हुआ है, बीएससी बीकॉम के जितने भी Non Hindi 50 मार्क्स का है, जो कि आज आपका एग्जाम हुआ है, जो चार और एक चार एक दो हज़ार तेईस को जो आपका एग्जाम हुआ है उसका हम आंसर की देखेंगे। हंड्रेड परसेंट हम आपको यहाँ पर राइट आंसर बताएंगे एक एक क्वेश्चन को, तो आप अपना मिला सकते हैं कि आप कितना सही करके आए हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो यहाँ पे है जानकी वल्लभ शास्त्री का जन्म कब हुआ था? तो जानकी वल्लभ शास्त्री का जन्म उन्नीस सौ सोलह में ही सोलह में हुआ था। तो फर्स्ट का राइट आंसर आपका ए हो जाएगा, ठीक है। चलिए हम चलते हैं सेकंड क्वेश्चन क्या है, आरसी प्रसाद सिंह छायावाद के किस उत्थान के कवि माने जाते हैं? तो सेकंड का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा, द्वितीय उत्थान का, ठीक है। अब आइए चलते हैं थ्री क्वेश्चन में, संजीवनी की कथा के मूल में है, तो संजीवनी की कथा के मूल है राष्ट्र प्रेम, तो थ्री का राइट आंसर आपका हो जाएगा ए, ठीक है। अब आइए चलते हैं फोर क्वेश्चन, संजीवनी विद्या सीखने शुक्राचार्य के पास कौन आता है? तो कच आता है। फोर का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा, ठीक है। अब आइए हम चलते हैं फाइव क्वेश्चन क्या है आपका, राक्षस कुल के गुरु कौन थे? तो राक्षस कुल के गुरु शुक्राचार्य थे, तो फाइव का राइट आंसर आपका सी हो जाएगा, ठीक है। अब आइए हम चलते हैं सिक्स क्वेश्चन पे, संजीवनी का पात्र नहीं है, तो संजीवनी के पात्र उर्वशी नहीं है, तो सिक्स का राइट आंसर आपका ए हो जाएगा, ठीक है। अब आइए हम चलते हैं सेवन क्वेश्चन, जीवन का झरना शीर्षक कविता के कवि कौन है? तो आरसी प्रसाद सिंह है। सेवन का राइट आंसर आपका सी हो जाएगा, ठीक है। अब आइए हम चलते हैं एट क्वेश्चन, आरसी प्रसाद सिंह का जन्म कब हुआ था? तो आरसी प्रसाद सिंह का जन्म 1911 में हुआ था, तो एट का राइट आंसर आपका ए हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं नाइन क्वेश्चन क्या है, पासनी के रचनाकार कौन है? पासनी के रचनाकार पासनी के रचनाकार जानकी वल्लभ शास्त्री है, तो नाइन का राइट आंसर आपका डी हो जाएगा, ठीक है। अब आइए हम चलते हैं टेन क्वेश्चन क्या है, पासनी का प्रकाशन वर्ष क्या है? तो पासनी का प्रकाशन वर्ष है 2008, ठीक है। तो यहाँ पर टेन का राइट आंसर आपका ए हो जाएगा, ठीक है। अब आइए हम चलते हैं अलेवन क्वेश्चन क्या है, निम्न में से कौन पासनी की संगीतिकाएं नहीं है? तो यहाँ पे संगीतिकाएं हैं, यहाँ पे क्या क्वेश्चन है, निम्न में से कौन पासनी की संगीतिक संगीतिकाएं हैं? तो ऑप्शन ए गंगा अवतरण, बी उर्वशी, सी मंजरी, यहाँ पे हो जाएगा। अलेवन का राइट आंसर हो जाएगा आपका डी उपयुक्त सभी, ठीक है। अब आइए हम चलते हैं ट्वेल्व क्वेश्चन, जानकी वल्लभ शास्त्री का जन्म स्थान कहाँ है? तो गया है। ट्वेल्व का राइट आंसर आपका ए हो जाएगा, ठीक है। अब आइए हम चलते हैं थर्टीन क्वेश्चन पे। थर्टीन क्वेश्चन है, ऋषि कुमार मल्लिका आदि पात्र है, तो ऋषि कुमार मल्लिका पात्र है मंजरी का, तो थर्टीन का राइट आंसर आपको यहाँ पे ए हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं फोर्टीन क्वेश्चन पे, जग तप कर रहे हैं जायगान, ओ भगीरथ जो मनुष्य महान, पंक्तियाँ उद्गृत है, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका फोर्टीन का राइट आंसर ए हो जाएगा गंगा अवतरण से। अब आइए हम चलते हैं फिफ्टीन क्वेश्चन क्या है, है मृत्यु विजय बलिदान की, परिणीति करुणा कल्याण की, पंक्तियाँ उद्गृत है, तो यहाँ पे हो जाएगा फिफ्टीन का राइट आंसर आपका सी हो जाएगा गंगा अवतरण से।
अब आइए हम चलते हैं सिक्सटीन क्वेश्चन पे। भला चाहने वाला मैं भोग योग की गहराई का उक्त पंक्तियाँ भैरवानंद किसे कहा जाता है? तो सिक्सटीन का राइट आंसर आपका ए हो जाएगा मंजरी, ठीक है। अब आइए हम चलते हैं सेवनटीन क्वेश्चन पे। विक्रम वर्ष की कथा वस्तु से प्रेरित संगीतिकाएँ हैं, तो वो हो जाएगा सेवनटीन का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा उर्वशी। अब आइए हम चलते हैं एटीन क्वेश्चन। पाशनी की चतुर्थ संगीतिकाएँ हैं, पासनी की चतुर्थ संगीतिकाएँ हैं उर्वशी, तो एटीन का राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं नाइनटी क्वेश्चन क्या है। पासनी में उद्यत मारवा साडिश क्या है? साडिश जाति एक राग, साडव जाति की कथा। यहाँ पे हो जाएगा आपका नाइन्टी का राइट आंसर आपका सी हो जाएगा, ए और बी दोनों, ठीक है। अब आइए हम चलते हैं ट्वेंटी क्वेश्चन क्या है। किसी संहिताएं के विषय में कहा गया है कि यह अलौकिक कला प्रेम तथा लौकिक द्वंद्वात्मक प्रेम को केंद्रित करती है, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर ट्वेंटी का राइट आंसर आपका हो जाएगा ए उर्वशी। यहाँ पे आइए हम चलते हैं ट्वेंटी वन क्वेश्चन पे। ट्वेंटी वन का ट्वेंटी वन क्वेश्चन है, संसदीय राजभाषा की समिति का गठन कब किया गया? तो यहाँ पे हो जाएगा ए उन्नीस सौ तिरसठ। तो अब आइए हम चलते हैं ट्वेंटी टू क्वेश्चन पे। राजभाषा आयोग 1955 के गठन का आधार है अनुच्छेद 343, तो ट्वेंटी टू का राइट आंसर आपका ए हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन पे। संविधान में हिंदी की मान्यता मिली है राजभाषा के रूप में। अब आइए हम चलते हैं ट्वेंटी फोर क्वेश्चन। संसद की कार्रवाई हेतु भाषी प्रावधान संविधान किस भाग में है? तो यहाँ पे आपका हो जाएगा ट्वेंटी फोर का राइट आंसर आपका ए हो जाएगा भाग फोर। अब आइए हम चलते हैं ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन में। राज्य विधान मंडल में प्रयुक्त होने वाली भाषा संबंधी प्रावधान है अनुच्छेद 120 हो जाएगा। ट्वेंटी फाइव का राइट आंसर आपका ए हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन पे। राजभाषा आयोग 1955 की प्रावधान नहीं है, तो नहीं है यहाँ पे हो जाएगा चौदह वर्ष की आयु तक सभी बच्चों को ज्ञान, तो ट्वेंटी सिक्स का राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन पे। राजभाषा आयोग 1955 का गठन कब हुआ था? तो यहाँ पे हो जाएगा ट्वेंटी सेवन का राइट आंसर आपका सी हो जाएगा छः जून 1955। अब आइए हम चलते हैं ट्वेंटी एट क्वेश्चन में। हिंदी प्रयोग संबंधी राष्ट्रपति का आदेश उन्नीस सौ बावन कब जारी हुआ? तो यहाँ पे हो जाएगा ट्वेंटी एट का राइट आंसर आपका ए हो जाएगा सत्ताईस मई उन्नीस सौ बावन। अब आइए हम चलते हैं ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन। मैथिली भाषा को संविधान में कब मान्यता मिली? यहाँ पे हो जाएगा दो हज़ार तीन, ठीक है। अब आइए चलते हैं थर्टी क्वेश्चन क्या है। भारत संविधान के अष्टम अनुसूची में कितनी भाषाओं को मान्यता मिली है? यहाँ पे हो जाएगा ट्वेंटी टू, थर्टी का राइट आंसर आपका ए हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं थर्टी वन क्वेश्चन पे। यहाँ पे रिप्रेजेंटेशन का हिंदी अनुवाद क्या है? यहाँ पे हो जाएगा प्रतिवेदन, तो थर्टी वन का राइट आंसर आपका ए हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं थर्टी टू क्वेश्चन पे। यहाँ पे है निगोटेशन का हिंदी अनुवाद क्या है? तो यहाँ पे हो जाएगा विमर्श, तो थर्टी टू का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा।
अब आइए हम चलते हैं थर्टी थ्री क्वेश्चन पर। यहाँ पे है डायरेक्टिव डायरेक्टिव का हिंदी अनुवाद क्या है, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका बी आदेश, ठीक है। अब आइए हम चलते हैं थर्टी फोर क्वेश्चन पे। यहाँ पे है एसिपेटेंस का हिंदी अनुवाद क्या है, तो यहाँ पे हो जाएगा स्वीकृत, तो थर्टी फोर का राइट आंसर आपका ए हो जाएगा। अब आइए चलते हैं थर्टी फाइव क्वेश्चन पे। टेंडर का हिंदी अनुवाद क्या है, तो यहाँ पे हो जाएगा निविदा, तो थर्टी फाइव का राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं थर्टी सिक्स क्वेश्चन पे। कॉन्फिडेंशियल का हिंदी अनुवाद क्या है, कॉन्फिडेंशियल का हिंदी अनुवाद क्या है, तो यहाँ पे हो जाएगा गोपनीय, तो थर्टी सिक्स का राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं थर्टी सेवन क्वेश्चन पे। तो थर्टी सेवन क्वेश्चन है, कौशल का हिंदी अनुवाद क्या है, तो यहाँ पे हो जाएगा आकस्मिक, तो थर्टी सेवन का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं थर्टी एट क्वेश्चन पर। सेक्शन का हिंदी अनुवाद क्या है, तो यहाँ पे हो जाएगा अनुवाद, अनुभाग, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर थर्टी एट का राइट आंसर आपका सी हो जाएगा, ठीक है। अब आइए हम चलते हैं थर्टी नाइन क्वेश्चन पर। एक्ट का हिंदी अनुवाद क्या है, तो अधिनियम हो जाएगा, तो थर्टी नाइन का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं फोर्टी क्वेश्चन पर। फॉरवर्डिंग का हिंदी अनुवाद क्या है, तो यहाँ पर हो जाएगा अग्रेषण, तो फोर्टीन का राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं फोर्टी वन क्वेश्चन पे। अटेंशन का हिंदी अनुवाद क्या है, तो यहाँ पर हो जाएगा साक्ष्यांकन, फोर्टी वन का राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं फोर्टी टू क्वेश्चन पर। यहाँ पे है रिलायबल का हिंदी अनुवाद क्या है, तो यहाँ पे हो जाएगा भरोसेमंद, तो फोर्टी टू का राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं फोर्टी थ्री क्वेश्चन पर। यहाँ पे खून खौलना मुहावरा का अर्थ है, इसमें से यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, तो फोर्टी थ्री का राइट आंसर आपका डी हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं फोर्टी फोर क्वेश्चन पे। खाक छाना मुहावरा का अर्थ क्या है, तो फोर्टी फोर का राइट आंसर आपका सी हो जाएगा, दर दर भटकना, ठीक है। अब आइए हम चलते हैं फोर्टी फाइव क्वेश्चन पे। कर, कलहू का बैल मुहावरा का अर्थ है कठिन परिश्रम करना, तो फोर्टी फाइव का राइट आंसर आपका ए हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं फोर्टी सिक्स क्वेश्चन पे। कीचड़ उछालना मुहावरा का अर्थ है निंदा करना, तो फोर्टी सिक्स का राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं फोर्टी सेवन क्वेश्चन पे। काया पलट जाना मुहावरा का अर्थ क्या है, तो रूप बदल जाना होगा, तो फोर्टी सेवन का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। अब देखिए हम चलते हैं फोर्टी एट क्वेश्चन पे। आँख का कांटा मुहावरा का अर्थ है शत्रुता करना, तो फोर्टी एट का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं फोर्टी नाइन क्वेश्चन क्या है हमारा, अंगार उगलना मुहावरा का अर्थ है क्रोध प्रकट करना, फोर्टी नाइन का राइट आंसर आपका ए हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं फिफ्टी क्वेश्चन का, संक्षेपण की विशेषता क्या है, संक्षिप्तता, सरलता, स्पष्टता। यहाँ पर फिफ्टी फिफ्टी का राइट आंसर आपका डी हो जाएगा, उपयुक्त सभी, ठीक है। तो यही था आपका राइट आंसर। टोटल हम आप, हमने आपको फिफ्टी राइट फिफ्टी क्वेश्चन जो कि आपके मैथिली में पूछे गए थे, सॉरी फिफ्टी क्वेश्चन जो आपके हिंदी में पूछे हुए थे पूछे गए थे उसका हमने आपको आंसर की बता दिया गया। हंड्रेड परसेंट आपका राइट आंसर यहाँ पे बता दिए गए हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। Thanks for watching this video.